वेलकम टू बियूसी फिजिक्स एंड इस्टेटिस्टिक क्लासिस तो जैसे कि हमने हमारा डिस्कस किया है इस चेप्टर का शोट नोट उसी से रिलेटेड पेज कोश्चन हमारे बिल्कुश सेम इसमें जैसे चेप्टर से जादा कोश्चन नहीं आते हैं ठीक है सिर्फ आपको 5 से 6 कोश्चन इस चेप्टर में गीवन है देखो अंडर ट्रांस्फॉर्मेशन शोट नोट में मैंने आपको इसकी ट्रांस्फॉर्मेशन डिस्कस की थी एक्स इक्वल ए पर तो जब आपने सौल किया था लास में आमारा आ रहा था वी स्क्वएर इक्वल था 4 A स्क्वएर ब्रैकट में A स्क्वएर मैनस U की ए तो इससे पहले इस वीडियो को देखने से पहले आप इसकी शोट नोट वीडियो जरूर देख लिजेगा पर आपक को शो करेंगे नेक्स हैं अंडर ट्रांस्फोर्मेशन किसमें जो है लाइन पैलल होती है तो यह भी हमने डिस्क्स किया कि जब एकी पावर जैड आपका डबलू की को लोगा तब आपका जो होगा होगा पैलल ठीक है शोट नोट वाली वीडियो आप इससे जरूर देखेंग हैं दिस्क्स किया था ट्रांस्फोर्मेशन का तो अगर जैड आपका वन है तो डबलू भी आपका मोडूलस में वह वन इकोल होना चाहिए यह को शिन भी हमने डिसक्स किया था कि डबलू इकला बनबों जैड के वर पॉन्टू जैड प्लस बनबों जैड के तो अगर मैं इसका डिफिंशेशन करूं तो यह को अगर हम जीरो के कुल रखेंगे तो यह जाए को वन मैंस के वन पॉंट जैड इसक्वर तो इसके से प्रोड़क्ट है इनके जैड इसक्वर इकोल वन तो जैड इकोला एक प्लस मैंस होना ठीक है नेक्स कुश्चन अपका अंटर ट्रांस्फोर्मिशन तो यह भी हमने डिसक्वर किया था ट्रांस्फोर्मिशन का तो वहाँ पे माला रहा था यूज स्कूर मैंस भी स्कूर एक लोगा एक है ठीक है इससे इतने से कुश्चन आएंगे इस चैप्लस में आपको प्रोड़क हैं आप इने चक्कर सकते हैं बाकी शोट नोट की वीडियो पहले देजरूर देख लिजिए वर्ण आपको असर रहा की पता नहीं कैसे हो गया ठीक है थैंक्स वोचिंग लाइक शेर सब्सक्राइब ओके थैंक यू